नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के सात विश्वविद्यालय कुल सचिवों के कामकाज पर लगी रोक। Bihar के Piyush Raj ने National Youth Athletics Championship में जीता पदक। अगले महीने जनसभा करने Bihar आ सकते हैं Amit Shah. Bihar के Shashikant को मिला पहले साइकिल थिएटर का खिताब। Shubman Gill ने बताया मैच जीतने का मास्टर प्लान। उसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। पटना संग्रहालय में कर्मियों की बहाली को लेकर सीएम नीतीश का बड़ा ऐलान। Bihar संग्रहालय का प्रबंधन और संचालन बेहतर ढंग से किया जा सके, इसके लिए बीते दिन यानी कि शनिवार को हुई बैठक में मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं। बता दें कि दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार मुख्यमंत्री Nitish kumar ने कहा है कि Bihar संग्रहालय और पटना संग्रहालय का मेंटेनेंस ठीक से कराया जाए और उसके लिए अगर कर्मचारियों की कमी होती है तो उनकी नियुक्ति की जाए। इसके साथ ही संग्रहालय में जिन भी चीजों की प्रदर्शनी लगाई गई है उसकी जानकारी देने के लिए व्यक्ति की व्यवस्था की जाए ताकि यहां घूमने आने वाले लोगों को एक एक चीजों के बारे में जानकारी अच्छे से मिल सके। इसके साथ ही मुख्यमंत्री Nitish kumar ने कहा कि सरदार पटेल भवन, सम्राट अशोक कन्वेंशन केंद्र, आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय, चाणक्य लॉ यूनिवर्सिटी जैसे संस्थानों के वरिष्ठ भवनों को मेंटेनेंस सही करने का निर्देश दिया है। Bihar के Piyush Raj ने National Youth Athletics Championship में जीता पदक। Bihar के Piyush Raj के द्वारा डेकाथेलोन इवेंट में कर्नाटक में चल रहे 18वें National Youth Athletics Championship में दूसरे नंबर पर आते हुए रजत पदक जीता गया है। बता दें कि इस प्रतियोगिता में Piyush Raj ने पहली बार हिस्सा लिया है। वहीं अब ऐसी उम्मीद की जा रही है कि अगर आगे सब कुछ ठीक होता है तो Piyush Raj का चयन एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए किया जा सकता है। आपकी, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डेकाथेलोन इवेंट एथलेटिक्स में 100, 400 और 1500 मीटर दौड़, लंबी कूद, ऊंची कूद, बाधा दौड़, चक्का फेंक, गोला फेंक, भाला फेंक, पोल वॉल्ट शामिल होता है। वहीं Piyush Raj के इस उपलब्धि पर कला, संस्कृति एवं युवा विभाग Bihar सरकार के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, सचिव वंदना प्रेयसी और Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकलन के द्वारा बधाई दी गई है। Bihar के सात विश्वविद्यालय कुल सचिवों के कामकाज पर लगी रोक। राजभवन सचिवालय के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar के सात विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों के काम पर राजभवन की ओर से रोक लगा दी गई है। बता दें कि जिन सात विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों के काम पर रोक लगाई गई है उनमें कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय, वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय, मुंगेर विश्वविद्यालय, मगध विश्वविद्यालय, बोधगया पटना विश्वविद्यालय, मौलाना मजहरूल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय और पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय शामिल है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इन पदाधिकारियों की नियुक्ति पिछले कुलाधिपति के कार्यकाल के अंतिम समय में की गई थी। Tamil Nadu फर्जी वीडियो मामले में Facebook-Twitter को भेजा गया रिमाइंडर। Tamil Nadu फर्जी वीडियो मामले को लेकर Bihar पुलिस और आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है। मालूम हो कि अब तक पुलिस के द्वारा तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिनमें अमन कुमार, राकेश तिवारी और राकेश रंजन कुमार शामिल है। वहीं अब फर्जी वीडियो मामले में अभियुक्तों की गिरफ्तारी को लेकर ईओयू के डीएसपी के नेतृत्व में छह सदस्यीय टीम को दिल्ली भेजा गया है। इसके साथ ही इन अभियुक्तों की तलाश बिहार के विभिन्न जिलों में भी की जा रही है। इसके अलावा फर्जी और वायरल वीडियो के मामले में Facebook-Twitter सहित अन्य सोशल मीडिया प्रबंधक को इससे संबंधित साक्ष्य की मांग को लेकर पत्र लिखा गया था। हालांकि अब तक इनसे जवाब न मिलने के कारण एक बार फिर से ईओयू के द्वारा इन्हें रिमाइंडर भेजा गया है। ADR report से सामने आए बिहार के किस मुख्य पार्षद के पास कितने धन। बिहार में गत वर्ष हुए नगर निकाय के चुनाव के बाद एडीआर और बिहार इलेक्शन वॉच की तरफ से बिहार नगर पालिका चुनाव 2022 में जीते गए मुख्य पार्षदों की वित्तीय, आपराधिक, शिक्षा, लिंग एवं अन्य विवरणों के आधार पर रिपोर्ट तैयार किया गया है। बता दें कि अब इस रिपोर्ट के माध्यम से बीते दिन यानी कि शनिवार को यह बात निकलकर सामने आई है कि बिहार के नगर निकायों के आम चुनाव में नगर पंचायत, नगर परिषद एवं नगर निगम के विजेता की औसत संपत्ति तीन दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए है। बता दें कि इस रिपोर्ट के अनुसार कटिहार नगर निगम की मेयर उषा देवी अग्रवाल के पास सर्वाधिक तिरानवे करोड़ छियासठ लाख की चल अचल संपत्ति है। वहीं सूची में दूसरे स्थान पर इकतालीस दशमलव एक दो करोड़ चल अचल संपत्ति के साथ मुजफ्फरपुर पश्चिमी नगर पंचायत सरैया की मुख्य पार्षद कुमारी अर्चना है और, और तीसरे स्थान पर चालीस दशमलव दो शून्य करोड़ चल अचल संपत्ति के साथ बेतिया नगर निगम की मेयर गरिमा देवी है। वहीं इनमें कुछ विजेता उम्मीदवार ऐसे भी हैं जिनका शपथ पत्र स्पष्ट नहीं होने के कारण उनका विश्लेषण नहीं किया गया है। पटना से असम का सफर हुआ आसान। पटना से असम जाने वाले लोगों का सफर आसान हो गया है। दरअसल 25 करोड़ रुपए की लागत से बूढ़ी गंडक नदी पर बन रहे समानांतर पुल का निर्माण कार्य समाप्त हो चुका है और अब उस पर आवागमन की शुरुआत हो चुकी है। मालूम हो कि इस पुल के निर्माण होने से खगड़िया से बेगूसराय जाने वाले लोगों को काफी सुविधा मिलेगी और वह केवल 40 मिनट में बेगूसराय पहुंच जाएंगे। इसके साथ ही राष्ट्रीय उच्च पथ संख्या 31 पर लगने वाले जाम से भी लोगों को निजात मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि समानांतर पुल के निर्माण का कार्य 2017 में शुरू किया गया था और इसे पूरा करने की अवधि 3 वर्षों तक निर्धारित की गई थी। हालांकि इसे पूरा करने में पूरे 5 साल लग गए। विश्व स्तरीय बनेगा बिहार का मुजफ्फरपुर railway junction. बीते दिन यानी कि शनिवार को मुजफ्फरपुर जंक्शन के वीआईपी रूम में सांसद अजय निषाद की अध्यक्षता में आयोजित की गई बैठक में रेल भूमि विकास प्राधिकरण के संयुक्त महाप्रबंधक पी आर सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार की राजधानी पटना के बाद स्मार्ट सिटी मुजफ्फरपुर के मुजफ्फरपुर railway junction को दो फेज के तहत कुल 446 करोड़ रुपए की लागत से विश्व स्तरीय बनाया जाएगा। बता दें कि इसके पहले फेज का काम पूरा करने का समय 2024 तक निर्धारित किया गया है, तो वहीं दूसरा फेज सितंबर 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। मुजफ्फरपुर railway junction को विश्व स्तरीय बनाने के तहत यहां multi storey parking, air concourse, combined terminal समेत रेलवे जंक्शन पर यात्रियों की सुविधाओं के लिए सभी तरह के आधुनिक सेवाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी। बता दें कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मुजफ्फरपुर railway junction उत्तर बिहार का सबसे बेहतरीन जंक्शन बनेगा।
लोक गायिका देवी Dubai में Bihar की संस्कृति का करेगी प्रसार। लोक गायिका देवी व मैथिली गायक विकास झा के द्वारा 19 मार्च को Bihar राज्य की 111वीं जयंती के अवसर पर इंडिया पॉजिटिव द्वारा Dubai के भारतीय दूतावास में आयोजित किए गए Bihar दिवस कार्यक्रम में अपने लोकगीतों से Bihar की संस्कृति का प्रचार प्रसार करेंगी। बता दें कि इस कार्यक्रम में कई राजनेता, अभिनेता, व्यापारी व यूएई सरकार के अधिकारी भी शामिल होंगे। इस बात की जानकारी लोक गायिका देवी के द्वारा एक वीडियो जारी कर दी गई है। बता दें कि इस वीडियो में देवी के द्वारा एक लोकगीत गाया गया है और कहा गया है कि वह Bihar राज्य के 111वीं वर्षगांठ के अवसर पर इंडिया पॉजिटिव द्वारा आयोजित Bihar दिवस कार्यक्रम में अपने गीत और संगीत के साथ शामिल होने जा रही हैं, जहां वह अपने गीत और संगीत के माध्यम से Bihar की संस्कृति का प्रचार प्रसार करती नजर आएंगी। मालूम हो कि विकास झा के द्वारा भी इस बात की सूचना वीडियो जारी करके दी गई है। Bihar के Shashikant को मिला पहले साइकिल थिएटर का खिताब। Bihar के बेगूसराय तेघरा प्रखंड की पिपरा दोदराज पंचायत के जौनपुर निवासी रंगकर्मी Shashikant को उनके एकल अभिनय डफली और दो दुपट्टे के माध्यम से लोगों को शांति और मानवता का संदेश देने को लेकर influencer book of world record के द्वारा उन्हें विश्व का पहला साइकिल थिएटर का खिताब दिया गया है। बता दें कि इस खिताब को लेकर संस्था की ओर से 28 जनवरी 2023 को प्रमाण पत्र भेजा गया था, जिसके बाद उन्हें इससे संबंधित पत्र भेजा गया जो उन्हें 27 फरवरी 2023 को प्राप्त हुआ। मालूम हो कि Shashikant के इस उपलब्धि पर उनके परिवार समेत पूरे गांव में खुशी का माहौल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Shashikant ने अपना यह सफर अपने दोस्त के मजाक उड़ाने पर शुरू किया था। दरअसल Shashikant ने अपनी व्यथा अपनी दोस्त को सुनाई और कहा कि सोच रहा हूं कि कुछ दिनों के लिए कहीं घूमने निकल जाऊं, पर पैसे नहीं है। इस पर दोस्त ने मजाक में ही कह दिया कि पैसे नहीं है तो साइकिल से ही निकल जाओ, जिसके बाद वह साइकिल पर तिरंगा लगाकर दुनिया को शांति और मानवता का संदेश देने के लिए निकल पड़े। उत्तर Bihar के कई जिलों में जीएसटी का छापा। राज्य कर विभाग के Muzaffarpur एवं दरभंगा प्रमंडल के एडीसी सच्चिदानंद शर्मा के नेतृत्व में अधिकारियों के द्वारा टैक्स नहीं देने वालों पर कार्रवाई करते हुए उत्तर Bihar के कई जिलों में छापेमारी कर करोड़ों रुपए के सामान जब्त किए गए हैं। बता दें कि राज्य कर विभाग के द्वारा जिन जिन स्थानों पर छापेमारी की गई है उनमें मोतीपुर में प्रागमैटिक इंफ्रोटेक एलएलपी कंपनी का बेस कैंप, Muzaffarpur पूर्वी डिवीजन में Jalan tele ventures private limited, Bagaha में आयुष ट्रेडर्स, बेतिया में अम्बे एंटरप्राइजेस, मोतिहारी में चांदमल बैजनाथ, रक्सौल में शर्मा सीमेंट स्टोर, सीतामढ़ी में रिद्धि इंटरप्राइजेस समेत कई स्थान शामिल है। मालूम हो कि इन स्थानों पर छापेमारी कर सीमेंट बालू समेत लाखों रुपए जब्त किए गए हैं। ईडी की रेड पर डिप्टी सीएम तेजस्वी की पहली प्रतिक्रिया। जमीन के बदले नौकरी घोटाला मामले को लेकर ईडी के द्वारा पिछले कुछ दिनों से राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार के खिलाफ लगातार कार्रवाई की जा रही है। वहीं अब इस मामले को लेकर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की पहली प्रतिक्रिया सामने आई है।
बता दें कि तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर कहा है कि याद करिए 2017 में भी कथित 8000 करोड़ रुपए का लेन देन, हजारों करोड़ों का मॉल, सैकड़ों संपत्तियां, अभी चंद महीनों पहले गुरुग्राम में अरबों का व्हाइट लैंड कंपनी का अर्बन क्यूब मॉल भी मिला था। भाजपाई अब कथित 600 करोड़ का नया हिसाब लाने से पहले अपने सूत्रों को पुराने का तो हिसाब दे देते। भाजपा सरकार द्वारा सूत्रों के हवाले से इधर उधर की भ्रामक अफवाह फैलाने अथवा खबर प्लान करवाने की बजाय रेड के बाद हस्ताक्षर किए जाने वाले पंचनामे की सूची ही सार्वजनिक कर देनी चाहिए। अगर हम इसे सार्वजनिक कर देंगे तो इन बेचारे नेताओं की इज्जत रहेगी, सोच लो। अगले महीने जनसभा करने बिहार आ सकते हैं अमित शाह। बीते 25 फरवरी को चंपारण और पटना में जनसभा को संबोधित करने के लिए गृह मंत्री अमित शाह बिहार आए थे। वहीं अब एक बार फिर अमित शाह के बिहार आने की खबर चल रही है। बता दें कि इसके लिए बिहार बीजेपी के अंदर ही अंदर तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि इस बार अमित शाह बिहार में दो जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार अमित शाह का बिहार दौरा अगले महीने दो तारीख को हो सकता है। हालांकि अब तक इस बात को लेकर बीजेपी की ओर से कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार अमित शाह इस बार भी बिहार के दो जिले नवादा और सासाराम को संबोधित कर सकते हैं। ईडी की छापेमारी पर ललन सिंह ने बीजेपी पर कसा तंज। जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर ईडी के द्वारा लालू प्रसाद यादव समेत उनके परिवारों और करीबियों पर किए गए छापेमारी को लेकर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा है कि नौकरी के बदले जमीन मामले में सीबीआई दो बार जांच कर साक्ष्य नहीं जुटा पाई, लेकिन 9 अगस्त 2022 के बाद अचानक दिव्य शक्ति से उनको साक्ष्य मिलने लग गया और माननीय लालू प्रसाद जी और उनके परिजनों के यहाँ भारी छापेमारी हुई। खोदा पहाड़ निकली चुहिया। अरे भाई, साक्ष्य नहीं भी मिलता तो साक्ष्य दिखाने के लिए पालतू तोते कुछ भी कर सकते हैं। गाय का सिंग भैंस में और भैंस का सिंग गाय में जोड़ रहे हैं। अखबार कहता है कि इन्फोसिस्टम के कारण छापा डाला गया है, जिसका नौकरी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन खैर पालतू तोते अपने मालिक का निर्देश पाकर कुछ भी कर सकते हैं। Shubman Gill ने बताया मैच जीतने का मास्टर प्लान। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के चौथे और आखिरी टेस्ट मैच मुकाबले के तीसरे दिन Shubman Gill के द्वारा शानदार 128 रनों की शतकीय पारी खेली गई। वहीं शतकीय पारी के बाद उन्होंने मैच जीतने का मास्टर प्लान बताया। उन्होंने कहा कि भारत में उन्हें अपना पहला शतक बनाकर बहुत अच्छा लग रहा है। अहमदाबाद का यह स्टेडियम उनके लिए IPL होम ग्राउंड है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि यह पिच बल्लेबाजी के लिए अच्छी थी और जो कुछ भी हो रहा था वह उबड़ खाबड़ इलाकों से दूर था। उन्होंने कहा कि टीम के लिए अच्छा स्कोर करना एक बड़ी सफलता है। इसके साथ उन्हें यह भी उम्मीद है कि आज हो रहे टेस्ट मैच के अंतिम दिन गेंदबाजों को कुछ मदद मिलेगी और विकेट गेंदबाजों को मदद करेगा। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा होता है तो हम इस मैच को जीतने की कोशिश कर रहे होंगे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पवन सिंह, विपिन लाल वर्मा, सदुल्लाह पलवी, मुटु रंगीला, रविशंकर, कृष्ण कुमार यादव, मोहम्मद सकीर हुसैन, रमाशंकर जायसवाल, रंजीत मिश्रा, उमेश शिशदेव, शंकर मुखिया, अवधेश कुमार, विवेकानंद सिंह, वेद प्रकाश सिंह, राम पुकार मांझी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका पसंदीदा लोक गायक गायिका कौन है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें।